आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Assertion reason का हमारे पास में क्वेश्चन है, जहाँ हमें असर्शन दी हुई है कि caryopsis और टिपिकल achenes टाइप के फ्रूट में क्या फ़र्क है कि pericarp सीड कोट के साथ फ्यूजन करता है या नहीं। तो फ्रूट्स की यहाँ पर बात कर रहे हैं, ये तो हम जानते ही हैं कि हमारे जो FLOWERING PLANTS होते हैं, यानी एंजियोस्पर्म्स के नाम से जिन्हें जाना जाता है, ये हमारे प्लांट किंगडम के अंदर एक ऐसा ग्रुप है जहाँ पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रोसेस फ्लावर नाम के एक स्पेशलाइज्ड यूनिट के हेल्प से होती है। अब वैसे तो एंजियोस्पर्म्स बहुत ही एक डाइवर्सिफाइड, बहुत ही बड़ा ग्रुप है, इसीलिए अगर फ्लावर्स का स्ट्रक्चर हम देखेंगे, इनकी MORPHOLOGY देखेंगे तो FLOWERING PLANTS की डिफरेंट फैमिलीज में काफ़ी वेरी करती है। लेकिन एक टिपिकल फ्लावर में अगर हम इसके पार्ट्स देखें, डिफरेंट पार्ट्स, गाइनोशियम नाम का हमें एक एसेंशियल वर्ल मिलता है। और एसेंशियल वर्ल हम इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि फ्लावर के जो फीमेल सेक्स ऑर्गन्स होते हैं, कार्पल्स या पिस्टल्स के नाम से जिन्हें जाना जाता है, वो इसी गाइनोशियम के अंदर लोकेटेड होते हैं। अच्छा, अब इस कार्पल का अगर स्ट्रक्चर देखते हैं तो कार्पल का जो नीचे का हिस्सा होता है, जो बेसल पार्ट होता है, वो काफ़ी एनलार्ज्ड टाइप का या स्वॉलन टाइप का होता है। तो कार्पल के बेसल बल्ज्ड पार्ट को हम ओवरी कहते हैं और इसी ओवरी के अंदर हमें प्लेसेंटा नाम के एक फ्लैटेंड कुशन लाइक टिश्यू में जो है ओव्यूल्स मिलते हैं। तो फ्लावर के इन स्ट्रक्चर्स के बारे में हम क्यों डिस्कस करें, इनकी सिग्निफिकेंस क्या है कि इस ओव्यूल के अंदर ही हमारा एग होता है, फीमेल गैमीट होता है। तो जब ये ओव्यूल फर्टिलाइज हो जाता है, यानी जब उस एग के साथ मेल गैमीट जो है फ्यूज कर लेता है, सिनगेमी कर लेता है, तो यही ओव्यूल फर्टिलाइज होने के बाद सीड्स में बदल जाता है। क्या होता है इस सीड के अंदर? जो एम्ब्रियो मेल और फीमेल गैमीट के फ्यूजन से बना है वो यहाँ पर एनक्लोज्ड होता है सीड कोट या टेस्टा नाम के एक एनवेलप के अंदर, और जो ओवरी हमारी इन ओव्यूल्स को एनक्लोज किए हुए थे वो फर्टिलाइजेशन के बाद राइपन होके फ्रूट में डेवलप हो जाती है। तो बेसिकली फ्रूट क्या है? एक राइपन्ड ओवरी को ही हम फ्रूट कहते हैं। फर्टिलाइजेशन के बाद फ्लावर की जो ओवरी होती है वही फ्रूट बन जाती है और फर्टिलाइज्ड ओव्यूल्स जो इस ओवरी के अंदर होते हैं वो सीड्स बन जाते हैं। तो बेसिकली सीड में एम्ब्रियो सीड कोट या टेस्टा के अंदर एनक्लोज्ड और फ्रूट में क्या है, जो भी अंदर सीड्स हैं, प्लेसेंटा है, ये सारी चीजें फ्रूट वॉल यानी pericarp के अंदर एनक्लोज्ड होती हैं। लेकिन जैसा कि हमने कहा, बहुत सारे डिफरेंट टाइप के फ्लावर्स हमें मिलते हैं एंजियोस्पर्म्स में, अलग-अलग तरह की उनकी MORPHOLOGY होती है, और क्योंकि फ्लावर से ही फ्रूट बन रहा है तो इसीलिए फ्रूट भी बहुत अलग-अलग तरह के होंगे। तो यहाँ पर achenes और caryopsis, हालाँकि ये दोनों ही सिंपल टाइप के फ्रूट्स हैं, सिंपल इनडेहिसेंट। इनडेहिसेंट से हमारा मतलब है कि ऐसा नहीं है कि जब ये पक जाएंगे, मैच्योर हो जाएंगे तो ये बर्स्ट ओपन होकर अपनी सीड्स को रिलीज करेंगे। इनडेहिसेंट होते हैं, इस तरीके से ओपन नहीं होते मैच्योरिटी पे। तो ये सिंपल इनडेहिसेंट हमारे फ्रूट्स हैं जो कि हम देखेंगे सिंगल सीडेड होते हैं। लेकिन इन दोनों टाइप्स में फर्क क्या है? हमारा जो सिंपल एकीन फ्रूट होता है इसमें हम देखेंगे कि pericarp हमें अलग नजर आएगा, फ्रूट की वॉल को हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं सीड कोट से। लेकिन हमारा caryopsis फ्रूट जो कि कहाँ पर हमें देखने को मिलता है, हमारी ग्रास फैमिली में, जो भी हमारे सीरियल्स हैं, वीट है, राइस है, मेज है, इन सभी में हम ऐसा फ्रूट देखेंगे जहाँ पर बेसिकली इसका जो फ्रूट होता है बहुत ही सिंपल टाइप का सिंगल सीडेड फ्रूट है। और इसी फ्रूट को हम ग्रेन भी कह देते हैं। फ्रूट और सीड में हम फर्क नहीं बता पाते, क्यों? क्योंकि यहाँ पे फ्रूट की वॉल और सीड का कोट ये दोनों आपस में जुड़े हुए होते हैं, तो हमें पता ही नहीं लगता कि इसको हम सीड कहें या फ्रूट कहें। सीड ही एक तरह से फ्रूट की तरह फंक्शन कर रही है, फ्रूट की वॉल सीड के कोट में ही बिल्कुल जुड़ी हुई है, फ्यूज्ड है। इसीलिए इस तरह के सीरियल्स की जो ग्रेन्स हैं असल में इनका फ्रूट ही होता है, पर सीड कोट और फ्रूट वॉल के आपस में जुड़े होने की वजह से हम डिस्टिंग्विश नहीं कर पाते। तो caryopsis फ्रूट में pericarp और सीड कोट यानी फ्रूट वॉल और हमारा टेस्टा ये आपस में जुड़े हुए होते हैं। वीट और राइस के ग्रेन्स में इजीली देख सकते हैं इसको, और एकीन फ्रूट्स में ऐसा हमें नहीं मिलेगा। हालांकि दोनों ही simple indehiscent single seeded type के फ्रूट्स हैं, लेकिन दोनों में ये डिफरेंस है, तो ये बात तो सही है। फिर रीजन में हमें क्या दे रहे हैं कि जो caryopsis फ्रूट है ये poaceae फैमिली में अकर होता है। तो ये तो हमने कहा ही था, poaceae जो है टेक्निकल टर्म हम अपनी ग्रास फैमिली के लिए यूज करते हैं। मोनोकॉटिलेडनस एंजियोस्पर्म्स की बहुत ही कॉमनली नोन फैमिली है, बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस वाली कई सारी क्रॉप्स इसमें आ जाती हैं। जो वीट और राइस जैसे फूड ग्रेन्स हैं ये तो हमारी ह्यूमन पॉपुलेशन की डाइट का एक बहुत ही स्टेपल पार्ट है, बहुत ही मेजर क्रॉप है। और इस फैमिली को हम अपनी ग्रास फैमिली को ग्रामिनी या poaceae के नाम से जानते हैं। तो ये स्टेटमेंट भी सही है। हालांकि डिफरेंट टाइप के फ्रूट के बीच में जो डिस्टिंग्विश किया है ये इसका एक्सप्लेनेशन तो नहीं है, लेकिन अपने आप में करेक्ट स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हम सही आंसर मार्क कर सकते हैं। असर्शन और रीजन बातें दोनों ही सही हैं, लेकिन रीजन वाली स्टेटमेंट असर्शन को एक्सप्लेन नहीं कर रही है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।